हेलो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मिर्च की पौध कैसे तैयार करें, क्योंकि पौध बड़ी होने पर मर जाती है और बाद में मिर्च सूखने की समस्या भी आती है। इस सबसे बचने के लिए आपको कुछ ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे आपकी पौध आसानी से पल भी जाएगी और जब आप लगाएंगे इसको तो इसमें पौध की काली जड़ भी नहीं होगी और जब लास्ट में बरसात के टाइम पे जब मिर्ची जाकर सूखती हैं तो इसी समय उसको ट्रीटमेंट करना होता है बीज को हमको। लेकिन कुछ किसान भाई करते क्या है कि सीड को ट्रीटमेंट नहीं करते हैं, जिससे लास्ट में जाकर के मिर्च सूखने की समस्या ज़्यादा आती है और कभी-कभी तो पूरे पूरे खेत ख़त्म हो जाते हैं और हमारे किसान भाइयों को काफ़ी नुकसान भी उठाना पड़ता है। इस सबसे बचने के लिए आप वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बुआई से लेके जब मिर्च का पन्ना आप बोएंगे, जब बुआई से लेके तुड़ाई तक कुछ ऐसे टिप्स बताएंगे इस वीडियो में, ताकि आपको नुकसान ना हो, आपकी मिर्चें सूखे ना, जिससे आपको लाभ ज़्यादा मिल सके। तो इसलिए जब आप मिर्च का पन्ना बो रहे हैं तो सबसे पहले तो ज़मीन को बारीक करना है आपको। देखो इस तरीके से, जैसे मिट्टी ना जो है ज़्यादा मोटी डेले नहीं होनी चाहिए, जिससे कि पौध को हवा, जिससे बीज को हवा ना लगे और आसानी से बीज जम जाए। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले बीज लेना है और उसको एक ग्राम बाविस्टीन के साथ में एक ग्राम बीज को ट्रीटमेंट करके तब बुआई करनी है। पौध को जब बोएंगे आप तो, और बोना इस तरीके से, देखो जैसे इसमें हमने बो रखा है लाइन बारी से, इससे क्या है कि पौध ज़्यादा घनी नहीं होती और आपको पता होता है कि बीज कितनी कितनी दूरी पे डल रहा है। और इससे जब पौध तैयार होगी तो उसका पौधा स्वस्थ और मोटा रहता है, जिससे बाद में आप जब इसको ट्रांसप्लांट करेंगे दूसरी जगह तो पौध मरने का ख़तरा बहुत कम रहता है। और अगर पौध सीधी रहेगी आपकी तो उसमें काली जड़ भी नहीं होगी, जब काली जड़ नहीं होगी तो पौधा मरता भी नहीं है। लेकिन आप ध्यान रहें, काली जड़ की समस्या तभी आती है जब आप पौध में ज़्यादा पानी भरते हैं, तो इसलिए पौध में ज़्यादा पानी ना भरें, जिससे पौध को मरने का ख़तरा रहता है। और ध्यान रहे कि जब पौध आपकी एक से या डेढ़ उंगली की हो जाए, है ना, तो आपको इसमें करना क्या है कि यूरिया नहीं लगाना है, क्योंकि यूरिया से जो है पौधा सॉफ्ट होकर उसकी जड़ जो है ना काली पड़ने लगती है, जिससे बाद में मिर्ची के सूखने की समस्या आती है। और या जिस समय हम पौध को ट्रांसप्लांट करते हैं तो उस समय पौधे की जड़ें काली निकलती हैं, और जिस पौधे की जड़ काली होती है वो पौधा चलता नहीं है, वो पौधा मर जाता है, क्योंकि उसकी जो सेल्स हैं ना जड़ों की रूट्स की, वो डैमेज हो चुकी होती हैं और हम लगा देते हैं उसको खेतों में, लेकिन वो पौधे पनप नहीं पाते हैं, वो लास्ट में मर जाते हैं और हमें काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। और सबसे जो मेन चीज़ है, जब आप पानी लगाएँ तो पानी पौध को जो है ना बहुत कम लगाना है आपने, और पानी लगाने के बाद थोड़ा सा रेता ले लें बारीक सा, है ना, उसको इसमें डाल दें पौध में, ऊपर से छिड़क दें, जिससे कि पानी रेता सोख ले और ज़मीन जो है खुशक रहे। क्योंकि अगर आपकी क्यारी या जहाँ पर आपने पौध बो रखी है, अगर वो जगह खुशक रहेगी तो उसमें जड़ के काली जड़ जो पड़ती है जड़ में, उसकी समस्या बहुत कम हो जाती है और पौधा स्वस्थ चलता है। और मैं आपको बता दूं, आप किसी भी सब्ज़ी की, जैसे गोभी हो गई, बैंगन हो गया, मिर्च हो गई, टमाटर हो गई, आप किसी भी सब्ज़ी की या लौकी या तुरई, जिसकी भी पौध तैयार करना चाहते हैं, आप इसी तरीके से पौध को ट्रीटमेंट करके बोएँ और इसी तरह से तैयार करें। मतलब जैसे यूरिया नहीं डालना ज़्यादा, है ना, ज़्यादा पानी नहीं भरना है। तो आप यकीन मानिए आपकी जितनी पौधे हैं वो सब स्वस्थ रहेंगे और आप जब लगाएँगे उनको ट्रांसप्लांट करेंगे तो वो मरेंगे नहीं और पौधा जल्दी चलता है, जल्दी चलता है पौधा, जल्दी फल फूल देगा। जानकारी सही लगी हो तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आने, आगे आने वाली फ़सलों के बारे में आपको नई नई जानकारियाँ मिलती रहेंगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।